Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, NTA ने सिटी ऑफ एग्जामिनेशन रिलीज कर दिया है, यानी कि आपका एग्जाम कौन से सिटी में है ये अनाउंसमेंट कर दिया है। तो इसको चेक करने के लिए आप सबसे पहले exams dot N T A dot A C dot in की वेबसाइट पर विजिट करेंगे। जैसे इसकी वेबसाइट पर विजिट करेंगे, यहाँ लेटेस्ट न्यूज में लिखा हुआ है click here for city intimation, इस पर आप क्लिक करेंगे। तो जैसे ही क्लिक करेंगे, यहाँ आपको एप्लीकेशन नंबर ड्रॉप करना है, डेट ऑफ बर्थ ड्रॉप करनी है और सिक्योरिटी पिन फिल करने के बाद में सबमिट पर क्लिक करेंगे। तो जैसे ही सबमिट पर क्लिक करेंगे, ये इंफॉर्मेशन आपके पास में अवेलेबल हो जाएगी और आपको ये पता चल जाएगा कि आपका एग्जाम सेंटर कौन से सिटी में है। हालांकि ये एडमिट कार्ड अभी जारी नहीं हुए हैं, एडमिट कार्ड में एग्जाम सेंटर का पता लगेगा आपको कौन से स्कूल कॉलेज में है। फिलहाल ये exam City ही अनाउंसमेंट किया है NTA की तरफ से। तो सबसे पहले यहाँ जैसे ही ये डिस्प्ले होगा, इसमें एप्लीकेशन नंबर होगा आपका, कैंडिडेट नेम होगा, फादर नेम होगा, जेंडर होगा, डेट ऑफ बर्थ होगा, कैटेगरी होगा। इसके बाद आपका यहाँ फोटो और सिग्नेचर होगा। इसके बाद में अगर पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं तो यस और नो का ऑप्शन होगा। स्क्राइब ने अगर ले रखा है पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट ने, यस और नो का ऑप्शन होगा। मीडियम ऑफ क्वेश्चन पेपर आपने कौन सा सिलेक्ट किया है, date of examination fifth May twenty four को है और टाइमिंग दो बजे से लेकर के पांच बज के बीस मिनट तक है। इसके बाद में सिटी ऑफ एग्जामिनेशन यहाँ लिखा मिलेगा आपको, जिस सिटी में आपका एग्जाम है उस सिटी के अंदर आपका एग्जाम सेंटर कौन सी कॉलेज में होगा, कौन सी स्कूल में होगा, ये एडमिट कार्ड में इंडिकेट होगा। ये सिर्फ सिटी ही है जो आपसे ऑप्शन में लिए गए थे, ज्यादातर कैंडिडेट को ये फर्स्ट वाला ऑप्शन ही अलॉट किया गया है। ये सिटी ऑफ एग्जामिनेशन कौन से स्टेट में है ये भी यहाँ लिखा गया है। नीचे लिखा गया है कि ये एडमिट कार्ड नहीं है, ये एडवांस इंफॉर्मेशन है कैंडिडेट के लिए कौन सी सिटी अलॉट की गई है, एडमिट कार्ड बाद में जारी होगा। इसके बाद यहाँ लिखा गया है कि कैंडिडेट 11 बजे तक एग्जाम सेंटर पर पहुंच जाएं, सुबह 11 बजे तक एग्जाम सेंटर पर पहुंच जाएं। एक बज के तीस मिनट दोपहर के बाद में एंट्री नहीं दी जाएगी, यानी कि जो क्लोजिंग टाइम रहेगा गेट क्लोजिंग का वो वन एंड थर्टी पी एम रहेगा इसमें। इसके बाद में कैंडिडेट को एग्जाम हॉल में जब तक एग्जाम खत्म नहीं होती तब तक बाहर आने की परमिशन नहीं होगी इसमें। इसके बाद में ये हिदायत दी जाती है कैंडिडेट को कि वो exam City जो उनका एग्जाम सेंटर है उसको पहले ही वेरीफाई कर लें कहां पर उनका एग्जाम सेंटर है, एक दिन पहले या दो दिन पहले, ताकि उनको किसी प्रकार की कोई दिक्कत ना हो। इसके बाद में वैलिड आइडेंटिटी कार्ड आपको ले जाना पड़ेगा जो इंफॉर्मेशन बुलेटिन में दिया गया है। अगर आधार कार्ड है तो वेल एंड गुड है। इसके बाद में कैंडिडेट को और कुछ नहीं ले जाना है, ये चीजें अलाउ हैं। एक तो पर्सनल ट्रांसपेरेंट वाटर बोतल ले जा सकते हैं, जरूरी नहीं है ले जाना ही है, ले जा सकते हैं, अलाउ है उनको, लेकिन ट्रांसपेरेंट होनी चाहिए वो, यानी कि उसमें पानी साफ दिखाई देना चाहिए, ऐसी ट्रांसपेरेंट होनी चाहिए। एक एडिशनल फोटोग्राफ ले जाने हैं छोटी साइज की, जो आपको application form फिल करते समय आपने पेस्ट किया था वही ले जाना है, वहां अटेंडेंस सीट पर पेस्ट करना है। एडमिट कार्ड जब जारी होगा एक या दो मई को, वो लेकर के जाना है। उसके दो पेजेस होते हैं, उसमें फर्स्ट में सारी डिटेल होती है, second पेज पर पोस्ट कार्ड साइज का फोटोग्राफ पेस्ट होता है, तो वो पोस्ट कार्ड साइज का फोटोग्राफ आपको पेस्ट करके ले जाना है। अगर पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं, विकलांग कैंडिडेट हैं, तो उनको स्क्राइब रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स ले जाना है और या फिर पीडब्ल्यूडी सर्टिफिकेट भी उनको ले जाना है। इसके बाद में कैंडिडेट को इसके अलावा और कुछ भी नहीं ले जाना है। इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस, मोबाइल फोन, बाकी जो बैंड आइटम है वो नहीं ले जाने हैं। इंफॉर्मेशन बुलेटिन में जो लिखे हुए हैं वो आइटम नहीं ले जाने हैं। एग्जाम सेंटर पर किसी आ, सामान को रखने की कोई फैसिलिटी नहीं होगी। ये कैंडिडेट की रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी कि वो अपने सामान को कहाँ रख के जाएं। अगर किसी कैंडिडेट के पास में एप्लीकेशन नंबर नहीं है या फिर एप्लीकेशन नंबर वो भूल गया है या फिर उसके एप्लीकेशन नंबर नहीं लग रहे हैं जो लगा रहा है, तो वह रिट्राइव कर सकता है। ये NEET dot N T A online dot in जहां से आपने फॉर्म अप्लाई किया था उस वेबसाइट पर जाने के बाद फॉरगेट एप्लीकेशन नंबर पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कैंडिडेट नेम, ईमेल एड्रेस और ये कैप्चा डालने के बाद में सबमिट करेंगे तो उनके ईमेल पर भी ये एप्लीकेशन नंबर आ जाएंगे और यहाँ भी डिस्प्ले हो जाएंगे, तो वो रिट्राइव कर सकते हैं। तो ये जानकारी थी सिटी ऑफ एग्जामिनेशन के बारे में, यानी कि आपका एग्जाम कौन से सिटी में है ये इसमें इंफॉर्मेशन अवेलेबल है। मैं आपको एक चीज लास्ट में ये बता देता हूं कि ये सिटी ऑफ इंफॉर्मेशन है वो डिस्ट्रिक्ट भी हो सकता है और डिस्ट्रिक्ट के अंदर आपका जो सेंटर है वो तहसील में भी आ सकता है, लेकिन इसी डिस्ट्रिक्ट में, इसी सिटी के अंडर ही आएगा वो। तो तहसील में भी आ सकता है, ब्लॉक में भी आ सकता है, थोड़ा सा इससे, इस सिटी से थोड़ा दूर भी हो सकता है, लेकिन इस सिटी के अंदर, इस डिस्ट्रिक्ट के अंदर ही होगा जो ये सिटी आपको अलॉट हुआ है। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ में, जैसे ही एडमिट कार्ड रिलीज होंगे हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। जय हिंद।